हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल पर। और आज हम लोग एक बिल्कुल नया फ्रेज सीखने जा रहे हैं दोस्तों, बहुत ही मज़ेदार फ्रेज है, आपने शायद ही देखा हो ऐसा फ्रेज। मैं आपके लिए आज ऐसा फ्रेज लेकर आया हूँ जो आप बोलना तो बहुत चाहते हैं लेकिन आपको मिला ही नहीं कभी कि वो आप उसको बोलें। तो चलिए दोस्तों, हम देखते हैं आखिर वो फ्रेज कौन सा है जो आप पसंद तो बहुत करते हैं लेकिन आप आपको मिला ही नहीं आज तक। चलिए देखते हैं वो फ्रेज है कौन सा। तो दोस्तों आज का वो हमारा फ्रेज है on the nick of the time. On the nick of the time. और दोस्तों इसका हिंदी में मतलब होता है सही समय पर, सही समय पर। On the nick of the time Hindi में इसको कहते हैं सही समय पर। अगर आपको बोलना हो अगर वो सही समय पर पहुंचा होता तो शायद बच जाता, लेकिन ये आप हिंदी में बोल सकते हैं ना, इंग्लिश में कहाँ बोलेंगे, बोल ही नहीं पाएंगे because you have no phrase, आपके पास कोई फ्रेज ही नहीं उसके लिए। तो इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बनाया जाए। तो आज का हमारा फ्रेज है on the nick of the time, जिसका मतलब होता है सही समय पर। ओके दोस्तों, तो आइए हम लोग फटाफट कुछ सेंटेंस के माध्यम से इसको दिमाग में फीड करने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों हमारा पहला सेंटेंस है बल्लेबाज ने सही समय पर बाउंड्री लगाई। बल्लेबाज ने सही समय पर बाउंड्री लगाई। दोस्तों अगर हम इसको इंग्लिश में बोलेंगे तो कैसे बोलेंगे, इंग्लिश में कैसे बोलेंगे दोस्तों? Batsman hits a boundary in the nick of the time. Batsman hits a boundary in the nick of the time. तो दोस्तों आप यहां पर देख पा रहे हैं in the nick of the time, सही समय पर, सही समय पर, in the nick of the time, सही समय पर बल्लेबाज ने बाउंड्री लगाई। Batsman hits a boundary in the nick of the time. Okay दोस्तों, तो चलिए हम लोग एक दूसरा सेंटेंस लेते हैं।
मरीज सही समय पर अस्पताल पहुंच गया। मरीज सही समय पर अस्पताल पहुंच गया। The patient reached the hospital in the nick of the time. You have to say just right friends. The patient reached the hospital in the nick of the time. जो मरीज था वो सही समय पर हॉस्पिटल पहुंच गया। तो दोस्तों सही समय पर इसकी इंग्लिश में मीनिंग क्या होगी? In the nick of the time. देखिए दोस्तों, आप उसको दूसरी तरीके से भी बोल सकते हैं, लेकिन वो उतना इफेक्टिव नहीं होगा। लेकिन अगर आप फ्रेज के जरिए उसको बोलते हैं तो ज़्यादा इम्प्रेस करेगा लोगों को, ज़्यादा इफेक्ट डालेगा। तो इसीलिए आप फ्रेज का इस्तेमाल कीजिए स्पीकिंग में। मरीज सही समय पर अस्पताल पहुंच गया। The patient reached the hospital in the nick of the time. Okay दोस्तों, तो ये रहा हमारा आज का फ्रेज। अगर दोस्तों आपको ये फ्रेज पसंद आया तो कमेंट में लिखिए, और अगर आपको कोई फ्रेज समझ में नहीं आ रहा है तो भी आप उसको कमेंट में लिख सकते हैं। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी भी दबा दीजिए ताकि मैं जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करूं तुरंत उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ओके दोस्तों, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। ओके दोस्तों, तो आज के लिए इतना ही, आगे फिर मिलेंगे एक नए फ्रेज के साथ। ओके दोस्तों, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।